Hello friends, welcome to my channel. तो देखिए, कभी-कभी होता क्या है, हम सोचते हैं कि हमने एग्ज़ाम बहुत अच्छा दिया है लेकिन फिर भी हमारे मार्क्स बहुत कम आए हैं। तो उसका एक कार, जो मेन कारण होता है वो होता है हमारी हैंडराइटिंग। तो आपको अपनी हैंडराइटिंग पर फोकस करना है क्योंकि वो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आने का। तो इस वीडियो में मैंने आपको कुछ टिप्स दिए हैं, आई होप आपके लिए वो काम आएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट टिप है राइटिंग साफ़ करने की, वो है आपका हथियार। और आपको पता है कि हम कहीं पर भी अगर जाते हैं तो बिना हथियार के जाएंगे तो वो चीज़ हमारी सफल नहीं होगी। लड़ाई में भी हथियार की ज़रूरत होती है। उसी तरह राइटिंग में भी क्या है, हमारा हथियार है हमारे पेन। तो आपको सबसे पहले क्या चूज़ करना है, आपको अपना पेन चूज़ करना है। कई बार हम क्या करते हैं, नकल में तरह तरह के, के पेन ले आते हैं एक दूसरे की कॉपी में, लेकिन हम ये देखते ही नहीं है कि हम किस में कंफर्टेबल हैं, कौन सा पेन हमारे लिए बेस्ट रहेगा। अगर आप पतली ग्रिप वाला पेन यूज़ करना चाहते हैं और उसमें आप कंफर्टेबल हैं तो इस तरह से पतली ग्रिप वाला आप पेन यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह अगर आपको कंफर्टेबल है थोड़ी मोटी ग्रिप वाला पेन का इस्तेमाल करना तो आप उसमें, आ, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सेम उसी तरह अगर आप जेल पेन में या बॉल पेन में, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं वो पेन आपको चूज़ करना है। और पॉइंट भी आपको देखना है कि उसकी जो, आ, पॉइंट होती है आगे की टिप जो होती है वो आपकी पतली है या मोटी है। अगर मोटी टिप का अगर आप लेते हैं पेन, तब क्या होता है, जो राइटिंग है वो इतनी साफ़ नहीं आती है, बल्कि पतली टिप से आपके आपकी राइटिंग जो है वो डेफिनेटली साफ़ आएगी। तो एक पेन कोई भी आप चूज़ कर लीजिए अपनी चॉइस के अनुसार और बाकी के पेन को आपको हटा देना है। अब ये बात हो गई, हमने अपना पेन चूज़ कर लिया। उसके बाद बात करते हैं राइटिंग की और कैसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं। तो देखिए, राइटिंग इम्प्रूव करने के लिए अगर आप कर्सिव राइटिंग लिखते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपके जो लेटर हैं वो आपस में मिले हुए लेटर होने चाहिए, ना कि आपने कोई लेटर तो देखिए मिला दिया और कोई लेटर को आपने सेपरेट कर दिया। कर्सिव राइटिंग हमेशा आ, मिले हुए लेटर्स के आ, के साथ ही बनाई जाती है। तो इस बात का ध्यान रखना है। जब आप कर्सिव राइटिंग लिख रहे हैं तो चाहे आप उसका कैपिटल लेटर लिख रहे हैं या आप उसका स्मॉल लेटर लिख रहे हैं, दोनों में ही आपको कर्सिव का इस्तेमाल करना है। जैसे अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बी है और बहुत से लेटर ऐसे हैं जो कर्सिव के बिना बने हुए हैं, तो आपको इस चीज़ का खास ख्याल रखना है कि आपको सारे ही लेटर आपको कर्सिव में ही लिखने हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है कि आपको वर्ड्स के बीच में सेम डिस्टेंस रखना है। अगर आप सेम डिस्टेंस रखेंगे हर वर्ड के बीच में तो आपका राइटिंग साफ लगेगा, और वहीं अगर आप थोड़ा पास-पास रख देंगे लेटर, वर्ड्स को, तब आपका राइटिंग जो है वो बहुत ज़्यादा कंजस्टेड लगेगा और वो साफ नहीं लगेगा। तो इसलिए स्पेस देना बहुत ज़रूरी है आपको हर वर्ड्स के बीच में। आप ये मत सोचिए कि आपको क्या करना है कि आ, बहुत पास पास लिखना है, थोड़ा सा डिस्टेंस आप आराम से इसमें दे सकते हैं। और आपके जो लेटर्स हैं वो एक तो बिल्कुल क्लियर बने होने चाहिए, ऐसा ना हो कि समझ में नहीं आ रहा है कि हम फ्लो में लिखे ही चले जा रहे हैं लेकिन ये राइटिंग हमें समझ में ही नहीं आ रही क्या लिखा है। अगर वहीं आप इस चीज़ को बिल्कुल साफ करके आप लिखेंगे तो बिल्कुल आपको समझ में आएगा। एक एक चीज़, एक एक वर्ड आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, दिखता हुआ होना चाहिए, वो तब आपका आएगा। क्योंकि देखिए एग्ज़ाम में क्या होता है, समय कम होता है और हमें लिखना ज़्यादा होता है। लेकिन जब हम अपने एग्ज़ाम में कोई चीज़ याद करते हैं और याद करने के बाद लिखते हैं, लिखने की आपको प्रैक्टिस करनी है। एग्ज़ाम में जो जो क्वेश्चन आपको याद कर लिया आपने, अब वही वही क्वेश्चन आपको अगर आप लिख लिख कर देखेंगे और एक टाइम लिमिट लगाएंगे अपने मोबाइल में, अपने अलार्म में इस चीज़ का लगाएंगे कि आपको पंद्रह मिनट में या दस मिनट में ये क्वेश्चन लिख कर देखना है। और राइटिंग भी आप अपनी चेक करनी है कि आपकी राइटिंग इतने समय में साफ़ आ रही है या नहीं। तो ये चीज़ क्या होती है, छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं वो आपके राइटिंग को इम्प्रूव करते हैं। तो आपको पता चल जाएगा कि इतने समय में मैं इतने फ्लो में अगर अपनी कोई राइटिंग लिख रही हूँ तो आपकी राइटिंग वो साफ़ आएगी या नहीं। अगर गंदी आ रही है तो इस चीज़ पे आपको फोकस भी करना है कि आपको समय के साथ साथ अपनी राइटिंग भी फ्लो में भी लिखते हुए आपको जल्दी जल्दी और आ, साफ़ लिखनी है आपको राइटिंग। तो इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है। नेक्स्ट चीज़ जो आती है वो ये देखिए, ये आता है, ये है आपका, जैसे आप किसी भी चीज़ के हेडिंग लिखते हैं तो हेडिंग में क्या होता है कि आप अगर उस चीज़ को अलग लिखेंगे या अलग पेन से लिखेंगे, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ब्लू कलर से ही लिखा हुआ है और ब्लू कलर से ही इसका पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, तो ये देखने में इतना अट्रैक्टिव नहीं लगेगा। आपको क्या करना है, ब्लैक कलर से तो हेडिंग लिखना है और ब्लैक कलर से ही उसके अंडरलाइन ड्रॉ करनी है। नेक्स्ट लाइन से आपको उसका डिस्क्रिप्शन लिखना शुरू करना है। तो आपका जो हेडिंग होगा वो अलग से आपका हाईलाइट होगा, समझ में आएगा एग्जामिनर को कि आपने यहाँ पर आपने कोई हेडिंग या सब हेडिंग डाला है। इसी बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आप इसमें मिक्स कर देंगे तो एग्जामिनर को समझ में नहीं आएगा कि ये आपने हेडिंग या सब हेडिंग डाला है या नहीं। नेक्स्ट चीज़ जो आपको ध्यान रखना है वो ध्यान रखना है आपको पंक्चुएशंस की। बहुत ज़रूरी होती है पंक्चुएशंस लगाना। बीच बीच में हमें लगाना होता है कि कहाँ पर हमें फुल स्टॉप लगाना है, कहाँ पर हमें कॉमा का इस्तेमाल करना है, कहाँ पर कोलोन लगाना है, कहाँ पर सेमी कोलोन लगाना है, कहाँ पर एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाने हैं, कहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाना है। ये सब चीज़ों का आपको खास ख्याल रखना है, तभी हमारी हैंडराइटिंग जो है वो साफ लगेगी। और जहाँ पर भी आप अगर कोई पंक्चुएशन लगाते हैं तो इसको थोड़ा सा हाईलाइट करते हुए लगाइए ताकि दूर से दिखाई दे जाए कि आपने हाँ स्टॉप लगाया है यहाँ पर या यहाँ पर आपने कॉमा लगाया है। तो इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि आपको लेटर्स के जो हाइट है लेटर्स की वो तो ना तो बहुत ज़्यादा ऊंचा रखना है और ना ही बहुत छोटा रखना है। हाइट आपको प्रॉपर रखनी है, यानी दो जो आपकी ये रूल्स होते हैं इनके बिल्कुल सेंटर में रहना चाहिए, बिल्कुल उसको टच नहीं करना चाहिए। और ये जो जैसे आप टी वगैरह बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, जल्दी में बस इस तरह से लिखा और टी इस तरह से कर दिया, बहुत प्रॉपर तरीके से आपको इस तरह से लिखना होता है। तो ये राइटिंग छोटी-छोटी चीज़ें जो होती हैं हम मिस्टेक कर जाते हैं और राइटिंग वहाँ पर हमारा गंदा लगता है, तो इन बातों को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट चीज़ जो है वो आपको याद रखनी है कि आपको जो भी आप क्वेश्चंस याद करते हैं उन क्वेश्चंस को आपको बार-बार लिख-लिख कर देखना है। अगर आप अपने क्वेश्चंस को लिख कर देखेंगे तो एक तो आपको पता चलेगी कि आपका राइटिंग कैसा जा रहा है, क्योंकि एग्ज़ाम में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, उन्हें याद करना होता है, तो एक तो आपको राइटिंग पता चलेगी, दूसरे जितना आप लिख लिख कर देखेंगे उतने ही अच्छी आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी, उतना ही वो मजबूत आपका क्वेश्चन होता जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिए कि जो भी क्वेश्चन याद करिए उसको लिख कर देखिए और उसके लिए आपको एक टाइम लिमिट लगाना है कि आपको इतने ही समय में एक क्वेश्चन अपना लिख कर देखना है। तो आप देखिए एक बार लिखकर कि आप इतने समय में ये क्वेश्चन लिख पा रहे हैं या नहीं। अगर नहीं लिख पा रहे हैं तो कोशिश करिए दोबारा लिखने की और कि और उससे कम समय में आप लिख पाएँ, क्योंकि एग्जाम में आपको पता है कि बहुत सारे क्वेश्चन हमें लिखने होते हैं। तो इसीलिए एक टाइम लगाइए, अलार्म लगाइए अपने मोबाइल में और एक लिमिट टाइम में उसको लिखने की कोशिश करिए। और ताकि और आ, साथ ही साथ अपना जो है आंसर जो है उसकी जो हैंडराइटिंग है उसको एनालाइज भी करते जाइए कि कहाँ पर आप ज़्यादा अच्छा लिख पा रहे हैं या नहीं लिख पा रहे हैं, तो क्या प्रॉब्लम आ रही है लिखने में। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी, आपके आने वाले एग्ज़ाम में ये हेल्पफुल रहेगी। इस जितनी भी टिप्स बताई गई हैं एक बार उन्हें फॉलो करके देखिए, हो सकता है आपको उसमें कुछ हेल्प मिले। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video.